इंडियन प्रीमियर लीग में भारत के दो स्टार गेंदबाजों ने अपने परफॉर्मेंस से तहलका मचाया हुआ है। कभी भारत के लिए ये जोड़ी एक साथ मुकाबले खेला करती थी और इनका अच्छा करना मतलब जीत की गारंटी थी। लेकिन समय का फेर ऐसा आया कि पहले ये जोड़ी टूटी और धीरे धीरे दोनों खिलाड़ियों को नजरअंदाज किया जाने लगा। लेकिन अब वक्त का पहिया मुड़ चुका है और दुनिया की सबसे मुश्किल लीग में दोनों ही गेंदबाज अपनी फ्रेंचाइजी के लिए एक बड़े मैच विनर साबित हो रहे हैं और आईपीएल के माध्यम से भारतीय टीम में फिर से ये जोड़ी एक साथ खेलते हुए दिखाई दे सकती है। क्या है पूरी खबर, इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। दोस्तों, आईपीएल आज के दौर में एक ऐसा मंच बन चुका है जहां इंडियन टीम से बाहर चल रहे प्लेयर्स इस मुश्किल लीग में आकर खुद को साबित करना चाहते हैं। युवा खिलाड़ियों के लिए तो आईपीएल टैलेंट का लोहा मनवाने का अवसर होता ही है, लेकिन साथ ही साथ उनके लिए ये भी एक बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है जो भारतीय टीम में वापसी करने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। और फिलहाल भारत के स्टार स्पिनर्स कुलदीप यादव और युजवेंद्र चहल भी इस लिस्ट में शामिल हैं। जहां कुलदीप को उनकी पुरानी फ्रेंचाइजी केकेआर ने बिल्कुल ही मौका नहीं दिया था, वहीं पर युजवेंद्र चहल की सात साल की लॉयल्टी को नजरअंदाज करते हुए आरसीबी ने उन्हें ना तो रिटेन किया और ना ही ऑक्शन में खरीदने में दिलचस्पी दिखाई। ऐसे में ये सीजन दोनों ही गेंदबाजों के लिए एक स्टेटमेंट देने का अवसर था और क्या कमाल का स्टेटमेंट दिया है युजवेंद्र चहल और कुलदीप यादव ने। जहां यूजी चहल अपनी नई आईपीएल टीम राजस्थान रॉयल्स के लिए सिर्फ चार मुकाबलों में ही अपनी छाप छोड़ चुके हैं, वहीं दिल्ली कैपिटल्स के लिए कुलदीप यादव एक बड़े मैच विनर साबित हो चुके हैं। भारत की स्पिन ट्विन जो कभी Kul-Cha के नाम से फेमस थी, उनका जलवा दुनिया की सबसे बड़ी लीग में देखने को मिल रहा है और दोनों ही गेंदबाज बल्लेबाजों के लिए काल बने हुए हैं। चाइनामैन कुलदीप ने जब से डीसी की जर्सी धारण की है, अलग ही गेंदबाज दिखे हैं। कप्तान पंत और कोच पोंटिंग के दिखाए भरोसे के बाद कुलदीप का आत्मविश्वास सातवें आसमान पर दिखाई दे रहा है। सिर्फ चार मुकाबलों में ही दस विकेट लेकर ये खिलाड़ी हाईएस्ट विकेट टेकर की लिस्ट में टॉप थ्री गेंदबाजों में शामिल है। वहीं उनके जोड़ीदार चहल जो राजस्थान रॉयल्स के स्टार बन चुके हैं, उन्होंने कुलदीप से एक कदम बढ़कर चार मैचों में ग्यारह विकेट झटक लिया है और फिलहाल के लिए पर्पल कैप का ताज दाएं हाथ के स्टार लेग स्पिनर के सर सज गया है। जिस तरीके से ये दोनों इस सीजन परफॉर्म कर रहे हैं, चयनकर्ताओं के लिए अब इनके प्रदर्शन को इग्नोर करना आसान नहीं होगा और इसकी पूरी संभावना है कि युजवेंद्र चहल के साथ कुलदीप यादव की जोड़ी एक बार फिर भारतीय क्रिकेट टीम में वापस से बनाई जाएगी और Kul-Cha की जोड़ी बहुत जल्द ब्लू जर्सी में भी एक साथ खेलते हुए नजर आ सकती है। तो दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, क्या कुलदीप यादव और युजवेंद्र चहल को एक साथ भारतीय टीम में शामिल करना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और क्रिकेट की जुड़ी सभी खबरों के लिए अभी सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube channel cricket in India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।